तो दोस्तों आप सभी उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे हो गए। आज की इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं ICE network के बारे में, pi network के बारे में, एवाइब के बारे में और दोस्तों Sidra bank के रिलेटेड एक दो न्यूज़ निकल कर आ रही है उसके बारे में भी कवर अप करने वाले हैं। तो ये वीडियो फुल पैकेज होने वाला है सारे प्रोजेक्ट्स के लिए, सारे माइनिंग प्रोजेक्ट के लिए। आप कमेंट करके बताना कि ये चारों प्रोजेक्ट में से कौन-कौन सा प्रोजेक्ट आप माइन कर रहे हो। राइट now अगर हम बात करें तो आइस के ऊपर मेरा बहुत ज़्यादा फोकस है, फिर दोस्तों एवाइब के ऊपर और pi network के ऊपर मेरा बहुत ज़्यादा फोकस यहाँ पर है। और जिसका नतीजा आप देख सकते हो कि आइस के अंदर हमने एक लाख पैंसठ हजार कॉइन्स यहां पर अब तक माइन कर लिए हैं और लगभग लगभग दोस्तों ग्यारह सौ पंद्रह रेफरल आपको देखने को मिल रहा होगा। आइस को लेके बहुत ही खतरनाक न्यूज़ है दोस्तों, कहीं ना कहीं एक निगेटिव न्यूज़ के तौर पे भी आप ले सकते हो क्योंकि इसका माइनिंग स्पीड कम होने जा रहा है। बिल्कुल आपने सही सुना, सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि सारे क्रिप्टो न्यूज़, क्रिप्टो सिग्नल और pi network mining project के रिलेटेड या फिर एयर ड्रॉप हुआ वो मैं आप लोगों को अपने टेलीग्राम के ऊपर प्रोवाइड कराता हूं। तो टेलीग्राम को मस्ट आप लोग ज्वाइन कर लेना, मैंने लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में, और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों न्यूज़ के ऊपर कम बैक करते हैं और देखते हैं क्या अपडेट निकल कर आ रही है। सबसे पहले अगर हम ध्यान लगाएं दोस्तों तो अपडेट सीदरा का आप लोग ले लीजिएगा कि Sidra bank कॉइन जो है वो बहुत ही तेजी से लगातार बड़े-बड़े बिजनेस के साथ पार्टनरशिप करता जा रहा है, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट के साथ में पार्टनरशिप करता जा रहा है, जिसका रिजल्ट आप देख सकते हो दोस्तों कि एक अच्छे बड़े लेवल पर Sidra bank निकल कर आ सकता है। तो जिन लोगों ने भी माइनिंग कर रखा है, माइनिंग कर रहे हैं, जारी रखिएगा और सीदरा के रिलेटेड अपडेट लेते रहिएगा। मैं आप लोगों को अपने चैनल पर प्रोवाइड कराऊंगा। बहुत जल्द इनका पी टू पी वर्जन भी Sidra bank का आने वाला है। क्या है चलिए उसके बारे में भी बात करते हैं। हम चलते हैं अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर और ध्यान लगाते हैं कि क्या-क्या चीजें निकल कर आ रही है। एवाइब को लेकर अगर हम बात करें दोस्तों तो जस्ट इक्यावन मिनट पहले एवाइब एक ऐसा प्रोजेक्ट बन चुका है जो कि बहुत ज्यादा एक्टिव है और अपने यूजर्स को प्रॉफिट देने के लिए समझो रेडी है। ओके एक्स जैसा बड़ा क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज, इसके साथ में इन्होंने पार्टनरशिप कर लिया है एवाइव वर्ल्ड। और एवाइव का हमने बहुत समय पहले आपके साथ वीडियो शेयर किया था जहां पे मैंने आपको माइनिंग के बारे में बताया था और लोग माइनिंग कर रहे होंगे। फिलहाल अगर आप देखोगे कि क्या न्यूज है, अगर हम देखना चाहें तो need to update your email, Avive's got you covered, we have introduced the feature to edit your email for the daily check in task on OKX Cryptopedia. आप लोगों को दोस्तों ईमेल एडिट करने का एक ऑप्शन मिलेगा। एवाइव एप्लीकेशन को ओपन करना, वहां पे ओके एक्स कॉइन पीडिया करके होगा, ओके एक्स क्रिप्टोपीडिया करके, वहां पर आपको ईमेल आईडी अपडेट करने का मौका मिल रहा है। आप चाहो तो अपडेट वगैरह कर सकते हो। उसके साथ साथ एवाइव आठ घंटे पहले एक और न्यूज प्रोवाइड कराता है जहां पे ये बताता है कि एवाइव का और ओके एक्स क्रिप्टोपीडिया का एक बहुत ही शानदार इवेंट हुआ जो कि ऑफिशियली अभी एंड हुआ है और ये जो इवेंट हुआ है वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ है और इससे बहुत ही ज़्यादा एवाइब जेनेसिस एनएफटी को Boom मिलेगा, टेन एक्स तक का इनक्रेडिबल रिटर्न आने वाले समय में मिल सकता है। तो एनएफटी के अंदर, वेब थ्री के अंदर एवाइब बहुत ही ज़्यादा काम कर रहा है। आप देख सकते हो कि only five hour to go, the countdown is on for the Avive okay Cryptopedia event. यही क्रिप्टोपीडिया इवेंट के बारे में बात किया जा रहा है और ये क्रिप्टोपीडिया इवेंट अभी जस्ट एंड हुआ है और होने के बाद एक सडन अपडेट आया है कि आप अपना ईमेल आईडी अपडेट कर सकते हो। तो भैया जिनको भी शो कर रहा है आप अपडेट कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमें ट्विटर पर फॉलो नहीं किए हो कर लेना। और अगर हम बात करें क्या क्या न्यूज़ निकल कर आ रही है सीदरा की तरफ से, तो देखिए बहुत सारे लोग इसे कह रहे हैं ना कि ये एक स्कैम प्रोजेक्ट है। तो भाई देखो, एक बड़े वेरीफाइड ट्विटर अकाउंट की तरफ से ये कहना है, don't call scam, Sidra bank is hundred percent legit and really reality. तो डेफिनेटली दोस्तों Sidra bank भी अच्छा परफॉर्म करके दिखाएगा। एक चीज का ध्यान रखना, crypto market mining air drop वाले सेक्शन में आपको पैसा ना के बराबर लगाना पड़ता है। तो पैसा जब लग नहीं रहा तो जो चीज माइनिंग करने के लिए मिले, एयर ड्रॉप मिले, हर एक चीज में पार्टिसिपेट किया करो। अगर हम बात करें अगले अपडेट के ऊपर तो दो इंपॉर्टेंट न्यूज है सीदरा को लेके, वो आप देख सकते हो कि the P to P validation will announce it soon, it's not finalised yet this month. Sidra token will be exchange with Sidra coins after the P to P validation. P to P validation बहुत जल्द आएगा, दिस मंथ तक यहाँ पे बता रहा है, यानी कि दिसंबर तक आपको यहाँ पे चांसेस लग रहा है कि आ सकता है पी टू पी वैलिडेशन। और इसके साथ साथ वैलिडेशन आने के बाद सीदरा टोकन्स को आप पी टू पी करके एक्सचेंज कर सकते हो सीदरा कॉइन्स में, क्योंकि इनका ब्लॉकचेन भी रहेगा और ये इस्लामिक डिजिटल बैंक लाने वाले हैं, कुछ इस तरीके का इनका अपडेट है। इसके साथ साथ दोस्तों मैं आप लोगों को फटाक से बिना किसी देरी के सबसे पहले आइस का अपडेट दे देता हूं भाई, क्योंकि आइस का अपडेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइस का जो KYC स्टेप वन था वो दोबारा से चालू कर दिया गया है। जिन लोगों ने KYC नहीं किया है कर लीजिएगा, मैंने तो कर लिया। अब एक और न्यूज़ है दोस्तों, tomorrow marks our next halving transitioning from four to two ICE per hour. यानी कि दोस्तों कल इसका हाल्विंग हो रहा है, कल हाल्विंग हो रहा है। और हाल्विंग में क्या होता है, किसी भी माइनिंग, माइनिंग का जो रिवॉर्ड होता है वो आधा हो जाता है, चाहे Bitcoin हो, इथीरियम हो, कोई भी क्रिप्टो करेंसी हो, हाल्विंग आने पर उसका रिवॉर्ड आधा होता है। तो आप देख सकते हो कि इनका जो हाल्विंग आ रहा है इसमें चार आइस पर आवर जो मिल रहे थे लोगों को, वो अब दो आइस पर आवर हो जाएगा। यानी कि मुझे अभी कितना मिल रहा है, मुझे मिल रहा है छह सौ अठहत्तर आइस पर आवर। तो हो सकता है मुझे सीधे अब तीन सौ आइस पर आवर मिलेगा। तो बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। आज अगर आपने माइनिंग स्टार्ट नहीं किया है जल्दी से स्टार्ट कर लीजिएगा, अदरवाइज आपका लॉस होने वाला है। आप यहां पर देख सकते हो कि एग्जैक्टली इन्होंने डिटेल शेयर कर दिया है कि आपका माइनिंग पावर आधा होने जा रहा है। बाकी दोस्तों क्रिप्टो मार्केट के रिलेटेड भी न्यूज़ है, वो भी जरा कवर अप कर लेते हैं, क्योंकि Bitcoin का भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है pi network, ice network जैसे माइनिंग प्रोजेक्ट के ऊपर। तो क्या अपडेट है भाई, देखो फिलीपींस के अंदर बाइनांस को ब्लॉक कर दिया गया है, बाइनांस वहां पर कोई भी सर्विस नहीं प्रोवाइड कर सकता।
क्योंकि एसईसी ने अभी हाल ही में सीजेड को बाहर किया है और बहुत सारा न्यूज़ निकल के आया कि मनी लॉन्ड्रिंग जैसे चीज़ों में बाइनांस इन्वॉल्व था। That's why Philippines यहाँ पर बाइनांस को अपने कंट्री से आउट कर दिया है। अब ये पता नहीं है कि कब तक एंट्री होगा बाइनांस का फिलीपींस में दोबारा से, तो ये कहीं ना कहीं एक निगेटिव न्यूज़ है पूरे मार्केट के लिए। और भाई साहब इसीलिए कहा जाता है कि पैसा उतना लगाओ जितना आप लूज करने के लिए रेडी है। फिलहाल हम लोग तो क्रिप्टो करेंसी मार्केट में है, एयर ड्रॉप वाले सेक्शन में है, पैसा लगाने की कोई जरूरत नहीं है, माइनिंग चल रही है फ्री ऑफ कॉस्ट, माइनिंग करते रहिएगा। एसईसी का कहना है, सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन का कहना है कि ये बहुत जल्द मीटिंग करने जा रहे हैं सोमवार को, मंडे को। किस चीज़ का मीटिंग होगा भाई साहब? तो हैश डेस्क के साथ मीटिंग होगा Bitcoin के स्पॉट ईटीएफ के बारे में। अब यहां से एक बड़ा न्यूज़ निकल कर आ सकता है मंडे को कि क्या मार्केट नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा। अगर एसईसी ने बोल दिया कि हाँ Bitcoin का स्पॉट ईटीएफ अभी नहीं लागू होगा तो मार्केट सीधे डंप करेगा। अगर बोल दिया जाता है कि Bitcoin का ईटीएफ आ जाएगा तो मार्केट सीधे यहाँ से एक बड़ी रैली ले सकता है। बाकी दोस्तों आपकी क्या राय है इसके ऊपर, अपनी राय कमेंट करके बताइएगा। Bitcoin का इफेक्ट pi network में पड़ता हुआ नजर आएगा आने वाले नेक्स्ट ईयर में, क्योंकि Bitcoin का बुलरन रहेगा अगले साल और pi network भी लॉन्चिंग समय होगा अगले साल। देखने लायक हो, होगा कि किस तरीके का हमें प्रॉफिट यहां पर मिलता है। बाकी दोस्तों अपडेट के ऊपर चलें pi network से रिलेटेड, तो नाइजीरिया के अंदर दो पायनियर ने सक्सेसफुली कंप्लीट किया ट्रांजैक्शन जीसीवी वैल्यू के अकॉर्डिंग, यानी कि ग्लोबल कंसेंसस वैल्यू तीन लाख चौदह हजार एक सौ उनसठ डॉलर, जहां पे इन्होंने दो इन्फिनिक्स एंड्रॉयड चार्जर्स यहां पे बाई किए हैं। और यहां पे आप देख सकते हो कि ये फोटो यहां पे इन्होंने क्लिक करके शेयर किया है। इसके साथ साथ दोस्तों आईफोन 14 प्रो 2.80 पाई में, आईफोन 14 प्रो मैक्स साढ़े तीन पाई में, मैकबुक प्रो दो पाई में और आईफोन 13 प्रो एक पाई में, और पर्सनल स्मार्टफोन करके एक है, इसका प्राइस ढाई पाई है और यहाँ पर मैकबुक प्रो तेरह इंच का प्राइस एक पाई है। तो भाई अब सीधे तौर पे कहीं ना कहीं जो है वो अब बड़े लेवल पर खेल हो रहा है। आप देखोगे तो पाई से अब लोग यहाँ पर मैकबुक, आईफोन जैसी प्रोडक्ट को भी बाइंग सेलिंग कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये एक पॉजिटिविटी को दर्शाता है दोस्तों। इसके साथ साथ यहाँ पे अगर आप देखोगे the newest lady Pi NFT on the Pi NFT platform by PCM, visit Pi NFT dot art in the Pi browser. Officer Kara, a vigilant pioneer, is always on the lookout for bad actors in the Pi network ecosystem. Pi network का NFT marketplace में भी तगड़ा एंट्री हुआ है और pi network का जो NFT है वो बहुत ही तेजी से Boom पर है। लोग बाइंग सेलिंग अच्छे तरीके से कर रहे हैं और ऐसा बताया जा रहा है कि पाई का एनएफटी मार्केट प्लेस और वेब थ्री मार्केट प्लेस बहुत ज़्यादा ब्राइट रहेगा। बाकी दोस्तों आप अपनी राय कमेंट करके जरूर से बताइएगा, आपने कितना ICE coin अब तक माइन किया है, कितना आपने माई Pi Coin माइन किया है और कितना आपने अब तक एवाइव माइन करके रखा है, और आपको क्या लगता है इन तीनों में से किसमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट हम लोगों को मिलेगा। अगले न्यूज़ के ऊपर चले दोस्तों, तो the first Pi network forum held हुआ है साउथ कोरिया के अंदर, जहां पे बहुत सारे पाई इन्फ्लुएंसर्स आए थे। उन्होंने अपना प्रेजेंटेशन शेयर किया, यूटिलिटी के बारे में बताया, पाई इकोसिस्टम के बारे में बताया और एक बड़ा शानदार इवेंट हुआ है और यह इवेंट बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल रहा है साउथ कोरिया के अंदर। तो हम I hope, हम लोग आशा करते हैं कि ऐसा इवेंट हम लोगों को इंडिया के अंदर भी देखने को मिलेगा। अब इंडिया का नाम हमने लिया है तो देख सकते हो कि ये भाई साहब आपको इंडियन देखने को मिल रहे होंगे और ये इंडियन भाई साहब जो है वो वियतनाम के साथ, वियतनामीज के साथ में मिलकर पार्टी कर रहे हैं और pi network का जोरों शोरों से प्रसार हो रहा है। तो आपकी क्या राय है दोस्तों इसके ऊपर? आप अपनी राय भी, अपनी ओपिनियन कमेंट करके बताइए, क्योंकि भाई इंडिया के अंदर भी अब धीरे धीरे क्रेज बढ़ता चला जा रहा है। धीरे धीरे क्या भाई, अमेरिका, USA, चाइना और इंडिया, यहाँ पर सारे के सारे कंट्री, हालांकि अमेरिका USA एक ही है, यहाँ पे तगड़े लेवल पर आप लोगों को जो है वो जोरों शोरों से एडवर्टीजमेंट दिख रहा होगा, पाई के सपोर्टर दिख रहे होंगे, पाइनीर्स दिख रहे होंगे। तो हम ऐसा अंदाज़ा लगा सकते हैं भाई कि इंडिया के अंदर भी इसका जो वैल्यू है पाई का वो कहीं ना कहीं अच्छा रहेगा और पाई का फ्यूचर यहाँ पे ब्राइट बताया जा रहा है। बाकी दोस्तों आने वाला नेक्स्ट पाँच साल पाई के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि ये वर्ल्ड इकोनॉमी बन सकता है, पाई वर्ल्ड इकोनॉमी के अंदर इन्वॉल्व हो सकता है। Pi will be the universal language of money and one day billions of people will speak it. तो भाई काफ़ी सारी पॉजिटिव न्यूज़ है, कितना बताऊं, बताते बताते आधा दो घंटा निकल जाएगा, है ना। अगले न्यूज़ के ऊपर चलें तो दो Bitcoin को एक पाई से कैलकुलेट किया जा रहा है। खैर आने वाले समय में देखेंगे कि कितना पाई कितना Bitcoin के बराबर हो सकता है। क्रिप्टो करेंसी मार्केट है, हर एक चीज़ पॉसिबल है। हो सकता है आने वाले दस साल के बाद एग्जैक्टली ये चीज़ें हम लोगों को दिख जाए और ये स्क्रीनशॉट उस वक्त भी वायरल हो और हम यही सोचेंगे कि हाँ भाई ऐसा ऐसा हमने देखा था लेकिन हमने नोटिस नहीं किया। तो आप एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा दोस्तों, pi network भले मेननेट ले आए, लॉन्च हो जाए, आपको अपना सारा पाई सेल नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। हमेशा आपको कुछ ना कुछ पाई बचा के रखना है। क्या पता आने वाले दस साल के बाद, आठ साल के बाद एक अच्छा प्रॉफिट हम लोगों को दे जाए। फालतू फोकट में अगर इतना बड़ा पंप हो जाए तो भाई क्या ही दिक्कत है, हमें क्या दिक्कत है, प्रॉफिट हो जाएगा। क्योंकि Bitcoin को हमने देख लिया है 2008, 2009, 2010 में दस रुपये, बीस रुपये, सौ रुपये, हज़ार रुपये में बिका करता था एक Bitcoin, और आज देखो आप किस तरीके से Bitcoin का क्रेज़ है। तो हो सकता है ऐसा pi network का भी क्रेज़ हम लोगों को देखने को मिला। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आता है अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पे मैं आप लोगों को सारी न्यूज़ प्रोवाइड कराता हूँ। रिसेंटली आप देख सकते हो कि पाई का एक क्रेजी फैन मिला है जो कि अपने घर के ऊपर pi network और ice network का दोनों का लोगो छपवा रहा है। तो भाई अच्छा न्यूज़ है। चलिए कम्युनिटी बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ के सपोर्ट कर रही है, हम लोग भी वीडियो बना रहे हैं ताकि और ज़्यादा पाई आगे चल के ग्रो कर पाए, और डेफिनेटली हम सपोर्ट कर रहे हैं pi network को, क्योंकि भाई हमने तीन चार सालों से लगातार मेहनत किया है और हम चाहते हैं कि इसका फल हमें ज़रूर मिले आने वाले एक साल में। आपकी क्या राय है, अपनी राय कमेंट करके बताइए। मिलते हैं किसी और नए वीडियो के।